हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबीका स्लीपी क्लासिस में दोस्तों 2020 के मेंज अभी चल रहे हैं और GS3 का एक्जाम खतम हो चुका है तो उसको अनलाइज करना, डिसकस करना बहुत जरूरी है जो आने वाले जो आस्पिरेंट्स रहेंगे उनके लिए बहुत जरूरी रहता है कि कैसे questions को attempt किया जाए कि मुझे कितना current affairs करना चाहिए और कितना static पर दिहान देना चाहिए दोस्तों यहाँ पर एक बात जो हमें फिर से समझाती है वो यही है कि हम अपने content को जितना भी enhance करें content को जितना भी improve करें current affairs के साथ लिखर से लें उत्ता कम रहता है लेकिन सबसे important जो चीज रहती है यहाँ पर क्या कि existing content को क्या हम mold कर सकते हैं इस तरह से mold कर सकते हैं कि हमारा जो question पूछा गया है वहाँ पर वो answer हो जाए existing content को अगर mold करना आपको आगया तो आप answers कर पाएंगे जो भी वहाँ पर आपके सामने question आ जाए ठीक है दोस्तों तो इसी एक particular चीज को मैं समझाने के लिए आपको यहाँ पर हम 20 सवाल discuss करेंगे जो GS means में पूछे गए हैं जो part मैं discuss कर रहा हूँ जो मेरे जो दाइरे में आता है जैसे economy and science and tech भी मैं discuss कर लूँगा दो मैं वो नहीं पढ़ा था ठीक है लेकिन मैं discuss कर लूँगा and then मैं पढ़ाते हैं आपको security issues मैं पढ़ाते हैं environment disaster management तो मैं वो वाला component discuss करेंगे at the end of the video ठीक है दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं जैसे सबसे पहले उसका broader एक analysis देख लेता है economy 100 marks की आई इतनी ही आ रही है बहुत टाइम से 10 marker 4 question थे 10 and 15 marker 4 question total 100 marks ठीक है and बहुत सारा यहां पर अगर हम component देखें जो static से निकलता है हमेशा like always ठीक है static जो हम content पढ़ते हैं जो जिसे financial inclusion क्या रहती है infrastructure agriculture definitely उसको हम अपने जो हमारी syllabus में mandatory है cover करनी उनको धंग से cover कीजिए analyze कीजिए जितना आप better analyze करेंगे उतना means आपका अच्छा जाता रहेगा 10 security issues है 50 marks के 2 question जिसे वही 4 question total है 2 10 marks के 2 15 marks के then environment disaster management 50 marks का 2 10 marker 2 15 marker science and tech 2 10 markers and 2 15 markers एक दो question है जो बहुत जादा molded है जो हमें लगता है कि environment में आने चाहिए science and tech में तो you get the hint of it कि broadly अगर एक यहाँ पर आएगा तो एक यहाँ चला जाएगा तो यह जो accordingly classification में हम इतना नहीं उलचते हैं science and tech का है यह environment का है तो हमें बात समझा रही है कि बहुत ही evenly distributed यह paper है and जो cross जो करता है जैसे एक particular subject से दूसरे subject में चला जाते हैं जो subject जो questions accordingly हमें उसके लिए prepare होना पड़ेगा तो दोसों सबसे पहला economy part के मैं आपको 8 questions discuss करूँगा जो 10 markers से शुरू कर रहे हैं पहला सवाल है वो कहना है कि intergenerational and intergenerational issues है equity के कि equity का मतलब कि होता है कि समानता कि अगर जैसे for example अगर मैं आज बहुत सारा उधार लेकर अपनी जिन्दगी अराम से काड़ दूँ तो मेरे बच्चे और उनके बच्चे आगे अपने आप चुकाते रहेंगे तो वो that is not intergenerational equity की बात नहीं कर रहा है लेकिन intergenerational जो aspect डालना यहाँ पर question पूछा गया है तो आपको इसलिए accordingly अपने existing content को mold करना होगा तो इसलिए intergenerational जैसे इस जो generation की बात करें कि जो सामाजिक लेवल पर economic, regional लेवल पर कहीं जादा growth है development है कहीं थोड़ी कम है regionally देखें कहीं पर financial inclusion जादा है कहीं कम and then digital inclusion environmental यह सब चीजें हमने मैंने अपने notes से ही निकाल कर यहाँ पर आपको सामने रख दी हैं अगर आप हमारे student हैं तो आपको पता होगा कि कैसे हमने चीजें पढ़ी हुए इंटर जनरेशनल तो असान है कि अभी आज देखू में तो कहीं पर जादा growth है development है कहीं कम है ठीक है लेकिन इंटर जनरेशनल में थोड़ा सा यहाँ पर innovation दिखानी होगी on the spot दिखानी होगी FRBM को भी आप code कर सकते हैं FRBM इसी लिए जो लडाया गया था ताकि इंटर जनरेशनल एक्विटी रहे कि आज आप बहुत सारा उधार लेकर development कर लें लेकिन किस्ते जो कौन चुकाएगा आपकी आने वाली पुछते हैं ठीक है तो इसी लिए इंटर जनरेशनल एक्विटी उससे सरकार ने अप खुद को हमारी उसके आइडेस को हमने कंसिस्टेंटली चाहे हमारे PCM के लेक्चेर हो मेंस क्राश कोर्स YouTube के इतने सारे दोस्तों मैं बार-बार कोट करूँगा यहां मैं भी कोट करेंगे बार-बार mentorship आप इसका mentorship वीडियो का जो दोस्तों YouTube पर अवेलेबल है mentorship हर एक हमारे subject की जो means oriented है चाहे वो eco है चाहे वो security issues है चाहे पॉलिटी governance है दोस्तों ethics यह सब कुछ अवेलेबल है इतना सारा content पूछा जाता है हर साल क्योंकि यह static बहुत ही जादा analytical topics रहते हैं इस पर question बना वहाँ पर जो content बनाकर रख दिया हर तरह का question हमारा address हो सकता है ठीक है तो यह थोड़ा इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ था कि खोड़ा confidence आए कि जो content वहाँ पढ़ा हुआ है वो काम का content है useful content है बच्चे पूछने साथ 2008 में बनाया था 2020 में बनाया था कितना काम का है दोस्तों इंडिया और पाकिस्तान अगर border share करते हैं तो issues बहुत जादा constant issues चलते जा रहे हैं definitely कुछ development है हमें current affairs के साथ उसको डालना पड़ेगा लेकिन जो prolonged history है हमारी जो अभी देखें अगर भारत में अगर GDP रुख गई है चलनी तो GDP रुख गई है ऐसा नहीं हमारा कि एकदम से रुखी overnight कल सुपा उठेता रहे GDP रुख गई हमारी तो consistently जो पी चीज़ें चलती है and overnight development नहीं होती तो इसी रहे कुछ definitely जैसे covid आया etc ये कुछ जैसे developments है जो over a period of time हमें analyze करने पड़ती है लेकिन बाकी सब चीज़ें बाकी सब चीज़ें अगर हम देखें तो बहुत जादा static है तो उन पर जो लेकिन static है तो मतलब यह नहीं कि बहुत कम है बहुत जादा content भी है तो accordingly उनको cover कीजिए mentorship अगर आप PCM बगारा कि हमारे student ने तब तो बात सही है लेकिन अगर आप हमारे paid student नहीं है free अगर हमारे content के तरफ अगर आप थोड़ा सा कदम उठाएं बढ़ाएं तो mentorship videos definitely cover कीजिएगा हर subject के बने हुए ठीक है दोस्तों अगर means crash में मैं आपको सिरफ इसलिए हम बताते जा रहे हैं कि थोड़ा confidence आए कि content जो हम पढ़ा रहे हैं वो काम का content है और जो long term में हम त्यारी करते हैं धीरे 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 जो हर रोज जो चीज़ें add करते जाते हैं वो चीज़ें add होंगी और अंत में चाहे वो prelims रहे चाहे वो means रहे काम आती है paper crack करने में हमारा मज़द करती है तो यह questions के content है इसको use कीजिए inclusive growth में बाकी तो PCM में extensive lecture है inclusive growth में बहुत भड़ा topic है cover करना पड़ता detail में इसलिए जो हम इस पे importance भी रिखाएं तो दोस्तों potential GDP define करनी थी थोड़ा straightforward उसके determinants क्या रहते है ठीक है and यहाँ पर बच्चे थोड़ा चक्मा खा सकते हैं कि अरे potential GDP के होती है तो अगर आपको नहीं भी आता on the spot सोचिए जो maximum जैसे जो given for example अगर मेरे पास इतनी machinery लगी हुई है मेरे इतनी skill level है हमारे man force का and accordingly हमारे देश में कितना technology available है and कितना capital available है उसके हिसाब से हमारी क्या GDP होनी चाहिए वो हमारा potential GDP होगा हाना इतनी होनी चाहिए दो trillion होनी चाहिए धाई, तीन अगर मैं उससे जादा बना रहा हूँ that means मैं अपनी machinery को man force को, technology को over use कर रहा हूँ अगर मैं उससे कम बना रहा हूँ that means मैं under use कर रहा हूँ तो इसलिए जो potential GDP etc बगाना मुश्किल लगता है सुनने में लेकर इतना मुश्किल नहीं है थोड़ा इत्मिनान से सोच कर काम करेंगे potential हना क्या कितना कर सकते हैं उसकी बात हो रही है and then उसके factors बताने है and भारत अपना potential realize क्यों नहीं कर पा रहा उस GDP, potential GDP तक पहुँचने के लिए आपने बता रहा था जो again मेरे हिसाब से expected lines वाले question है potential GDP इसलिए daunting लग सकता है लेकि नहीं है मैं आपको चाहता हूँ रहा confident feel कीजिए जो यह वो वाले topics है potential GDP and then उसके बाद की उसका policy making में use क्या है बहुत से काम आ सकते हैं कि आज हमारे भारत को यह जो हम अपने potential पर क्यों नहीं पहुँच पा रहे way ahead डालना बिल्कुल भी नहीं भूलना चाहिए यहाँ पर आपको लग रहा है question में पूचा नहीं है लेकिन आप हमेशा बताएंगे सर यह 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 factors हैं जो potential GDP में हमें नहीं पहुचने दे रहे और हमें यह 3-4 points सर प्लीज आप यह भी देख लो 3-4 points यह वाले है जो हमें potential GDP पर पहुचने में मदद कर सकते हैं तो इसलिए मैं इसको detail में नहीं जाते हुए जैसे इस बार question था हमारे means crash में कि भारत growth recession का शिकार है कि सरकार इसके बारे में क्यों चिंता गरे ठीक है जिसके लिए points बताएं YouTube पर हमने discussion की हुई है कि various impediments जो हमारे GDP को रोकते हैं यह link लगा हुए and then उसके बाद जो discussion आप देख सकते हैं कि जो 5 trillion dollar economy भारत क्यों नहीं बन पाएगा उसके साथ concerns क्या क्या है उसके बार में बात की हुई है यह 15 दिन mains in हमारी एक playlist है उसमें भी आप देख सकते हैं बहुत ही mains oriented content है दोस्तों उसको अगर आप पढ़ना शुरू करें MADD के वीडियोज हैं हमारे mentorship के वीडियोज हैं उसके बाद अगर आप देखें 15 दिन mains in के वीडियोज हैं ठीक है दोस्तों यह कुछ-कुछ चीजों के पर ध्यान बनाए रखें जोगार्ड सीरीज है means में अच्छे नंबर हमें मिल सकते हैं दोस्तों पीपो कह रहे हैं कि agriculture expected था प्रीवें बहुत आया हमारे means में भी आने के चांसे थे बहुत ज़ादा agriculture के त्यारी करी लेकिन उसके हिसाब से देखें तो थोड़ा expected lines पर आया है चोड़ी चोड़ी चीज़ों में सवाल पूछेंगे लेकिन नहीं पूछे बहुत ही बड़े बड़े सवाल ही है तो यहाँ पर पूछेंगे कि transport and marketing करना agriculture में क्या क्या constraints है तो थोड़ा expected predictable lines पर ही है बहुत time से expected था यह पूछेंगे तो marketing में बहुत सारी चीज़ है अगर आप जो economy की mains के जाके economy GS3 की playlist से लाएंगे उसमें जो कुछ शुरू के ही सवालों में आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर हमने जो question डिसक्स किया हुए कि agriculture के issues कि credit का issue लगा लो marketing का issue बहुत सारे points, points, points देखें हुए तो जो भी सवाल पूछ रहा है उसमें हम code कर सकते है ठीक है and then क्या हम इसमें way ahead देखें कि क्या कर सकते है and then उसके बाद जो भी आप इतने सारे आप content cover करते जा रहे है marketing को लेके जो reform चल रहे हैं and then even की देखें की private sector को involve करने के बात हो रहे है तो यह सब points आएंगे डीट सो शब्द है अराम से अच्छा structure बनाए question को अच्छे structure के तहट infrastructure बनाके complete करें and then again इससे जाद straightforward question नहीं हो सकता food processing की आप challenges and opportunities बताइए कि भारत में challenges भी है food processing का आगे mentorship lecture में आप गए वहाँ पर जाकर आपने देखा कि यह पूरा जैसे आप lecture देखेंगे इस lecture में जो हमारा lecture number 7 है mentorship में तो total 10 lectures है mentorship के 10 lectures में से इतना content निकलता है कोई आदे खंटे का है तो कोई 40-50 minute का है ठीक है इतना भी निया कि आपको में बहुत time demand कर रहा हूँ ठीक है आपके rank के लिए यह जरूरी है दोस्तों मैं आपको इतने request कर रहा हूँ कि आप जाके lectures देखिए कितनी काम के lectures है ठीक है तो वहाँ पर जाके आप देखेंगे जो food processing के advantages जो potential की भारत में क्यों हमें food processing इतनी वड़ी कोई चीज हो सकती है और कैसे जो हमारे farmers की आय दोगुनी कर सकती है इन सब के बारे में जो multiple तरह से analyze किया हुए and then कि farmers की income कैसे बढ़ सकती है and then हमने अभी अपने test series में भी discuss किया था जो full length test में कि status बताईए food processing sector का कि अच्छा कर रहा है बुरा कर रहा है and जैसे आप scheme भी थी जो प्रधान मंतरी formalization of micro food processing enterprises कि micro food जो enterprises है processing enterprises वो कैसे help करेंगी food processing में please डाल लिए ऐसे चीजों को ताकि हमारे answers जो थोड़े current के हिसाब से relevant बन जाए broader हम idea समझा देंगे लेकिन current के examples जालने से दोस्तों वो मसाला ऐसा त्यार होता है examiner आपको number दिये बिना रुक ही नहीं सकता ठीक है अब यहाँ पर जो 15 marker शुरू होते है 4-10 marker थे 4-15 marker 15 marker में पहला question है कि आप बताईए कि investment क्या मतलब क्या रहता है in an economy in terms of capital formation कि investment जैसे eco survey का एक lecture है हमने जो यूट्यूब पर भी cover है ठीक है eco survey chapter 1 volume 1 eco survey की theme ही दोस्तों पूरी यह थी कि किस तरह से जो saving है and then saving से investment होती है investment से capital formation hypothesis जो उन्होंने दिया था उसको पुरा आगे वो elaborate करने की कुशिश करते है जो बहुत ऐसा भी दिया कि extensive है and then आपने बता सकते है capital formation होती है capital formation होने से आप थोड़ा आगे बता सकते है कि जैसे भारत थी even की planning में भी इसमें बहुत जो use किया इसको and then इसके बाद आप इसको जो मतलब समझाने के बाद की कि जो planning में use हुआ उसके बाद हमारे देश में जैसे initially हमने अगर अपने PCM lecture में अगर आपने देखा हो तो इसको थोड़ा ध्यान से देखिए मैंने lectures update किये थे कुछ वक्त पहले तो वहाँ पर जैसे even की जैसे higher or dommer model etc even की जैसे अगर initial ये pre में पूछे गई थे सवाल कि जो GM Keynes ने भी ऐसा कुछ बात की हुई है आप अगर एक दो नाम वहाँ ड्रॉप करेंगे तो अच्छा हमारे वहाँ पर impact पढ़ सकता है कि थोड़ा जो academically सही बात हो रही है ठीक है कि and then क्योंकि eco survey किसे हम जो points निकाल के वहाँ डालते हैं अगर तो definitely हमारा advantageous position पर होता है क्योंकि current हम बात कर पा रहे है लेकिन हम थोड़ा academic बात भी करें without really doing a lot of name dropping बिना नाम drop के कि Keynes का नाम लिख सकते है important नाम है तो आप वो लिखके आगे बता सकते हैं capital formation के बारे में क्या क्या चल रहा है capital formation मतलब जो long term investments हो रही है long term investment कहां सी होगी दोस्तों अगर हमारे country में saving होगी saving लेकिन जो हमारा बात बतानी बहुत जूरी है eco survey का lecture भी हमें बताता है कि हर एक saving investment में तबदील नहीं होती ठीक है right, appropriate, environment create करना होगा NPS बगारा होते हैं तो banks अपने वहाँ पर saving बनाए रखते हैं लेकिन invest नहीं करते हैं ठीक है invest नहीं करेंगा capital कहां से formation होगी तो इसलिए आप इसको थोड़ी सी drawbacks भी समझाएं कि यहाँ पर सा थोड़ी कमिया भी है इस lecture में covered है कोई ऐसे घबराने के बाद नहीं है and then उसके बाद था कि जो concession agreement जो अगर हमने PPP अगर चलाना है तो उसमें concession agreement बनाना है दो लोगों के बीच में क्या-क्या उसके factors हो सकते हैं तो वो factors हमें जहां जैसे देखा है हमने यहां पर एक question है PPP वाला question and then उसके पहले एक question था कि investment अगर हम करना चाहें अपने economy में तो अभी जो infrastructure बहुत ही low hanging fruit है भारत में infrastructure में invest करना एक बहुत ही जो एक ऐसी चीज है जहां पर हमें returns बहुत immediately मिलेंगे तो इसलिए low hanging fruit वाला question आप जाके देखिएगा उसमें हमने sector wise बताया हुआ है कि sector wise मैंने discuss किया हुए एक किताब थी जो recently आई थी बहुत सारे economists ने निकाल थी उसमें summarize किया था तो वो sector wise जब हम बात करते हैं तो आप बता सकते हैं कि सर्थ sector wise जो agreement है वेरी करेंगे लोगों के बीच में ठीक है जैसे for example railways के बीच में अगर आप चाहते हैं तो कुछ और वहां पर पैमाना रहेगा ठीक है public और private entity के लिए अगर आप roadways में चाहते हैं अलग होगा ports में अलग कुछ पैमाना हो सकता है तो पहले sector wise जो हमारे factors they will vary तो and accordingly आप वहां पर अगर आप इस तरह से क्योंकि जो increasing चाहिए आप बोल सकते हैं विजे केलकर ने भी कहा था कि कोई model agreement नहीं हो सकता ठीक है हमें sector wise वेरी करना पड़ेगा विजे केलकर committee report important report रहते है PPP में हम study भी करते है हमारे lectures में available भी है mentorship में डाला हुआ मैंने तो इसलिए आप उसको देखें and accordingly अपने answer को formulate करें okay then दोस्तों GST का जो compensation वाला जो चल रहा था कि COVID-19 के चलते सरकार ने पहले कहा था रहा कि हम compensate करेंगे अगर आपका shortfall होगा लेकिन सरकार ने recently कहा पैसे नहीं है हमारे पास दोस्तों तो आप जाके बारो कीजिए तो उसके बारे में हमने recently 10 December को हमने अपना pre-cure भी किया था उस pre-cure में मैंने आपको option 1, option 2 समझाई थी कि कि किस तरह से जो compensation act के तहट चलते हुए अभी shortfall थोड़ा witness हो रहा है तो shortfall के चलते है option 1 कह रहे थी option 2 कह रहे थी है वो आप देख सकते है तो बहुत मुश्किल सवाल नहीं था straight forward current affairs के directly उठा के पूछ लिया थोड़ा सा पुराना लेकिन अभी news में है option 1, option 2 आप समझाएंगे उसके जो federal tensions की बाद भी चल रही है कि कुछ states है जारकन जैसे last state थी जिसने add हूँ यहाँ पर जारकन कह रही थी कि यह सही काम नहीं है आप अपने वादे से मुकर रहे हैं लेकिन सरकार ने कहा था act of God है तो accordingly हम वादे से मुकर सकते हैं क्योंकि हमारे हाथ में यह चीज नहीं है तो यहाँ पर की particularly जो states ने जो वादा किया गया था by the center उस पर center थोड़ा रेनेज कर रहा है लेकिन accordingly center ने बहुत सरी यहाँ पर जो कुछ option one में ऐसी कुछ concessions भी दे रहा है कि आपका कुछ हम किष्ट हम चुका देंगे accordingly तो आप यहाँ पर जो financial उसकी बात कीजिए कि पहले तो financial जो power outgo हो गई है जो center ने जो sorry states ने जो अपनी power को फोड़ा forgo किया वहाँ पर center की responsibility बढ़ जाती है लिगे अब center अगर उसको act of god कहाँ कि अगर उससे अपने हाँ चुड़ा रहा है तो यह जो थोड़ा lack of trust create करेगा ठीक है between the center and the states ठीक है and then उसके बाद आप यह बता सकते हैं states की भी capacity बहुत low ती बारो करने की and accordingly FRBM Act के तहट भी states पे बहुत ज़्यादा बंदिश है तो उस कारण भी हम देखें अगर तो center फिर से बहुत सारी वहाँ पर जो conditions लगा रहा है कि आप जो तीन conditions की बात करते हैं वो conditions लगा रहा है अगर कि अगर आपको और borrow करना है तो यह conditions पूरी कीजिए तो यह federal tensions create होंगी financial matters में and accordingly जो distribution of power की बात हो रही है आप further point पर डाल सकते हैं कि particularly यहाँ पर अगर देखें तो even की जो movement of goods etc को लेकर भी जो बात चल रही है वो भी यहाँ पर further tensions create कर सकता है तो amicably resolve करना आप यहाँ पर जो GST को जो resolution mechanisms है उसकी बात कीजिए ठीक है जो एक हमारे पूरी जो body गठे था के लिए उसकी बात कीजिए ठीक है जो जो इसको resolve करेगी जहाँ पूरे सभी finance ministers बैट कर discussion करते हैं then दोस्तों जो यह एक सवाल है बहुत ही pertinent question इसको innovatively tackle करना चाहता हूँ मैं ठीक है यहाँ पर रिखा हुए कि major factors बताईए भारत में rice weed system ही क्यों कामयाब हुआ ठीक है rice weed system क्यों कामयाब हुआ ठीक है पहली बात तो थोड़ा सा innovation मैं आप कुछ आता हूँ पूछना कि अगर मैं आपसे पूछता लेट से कि दोस्तों भारत में pulses क्यों नहीं उकती भारत में इतनी डालों की production क्यों नहीं होती इतना भारत जो पूरा का पूरा भारत pulses खाता है दालें खाता है लेकिन दालें produce नहीं होती यह क्या चक्कर है rice wheat rice wheat ही क्यों produce होता रहता है और excess produce हो रहता है तो इसके बार में आप क्या बोलेंगे अगर मैं आपसे पूछ हूँ ठीक है I am rephrasing कि भारत में pulses क्यों जाधा produce नहीं होती तो आप बोलेंगे सर क्यों की भारत में rice wheat जाधा produce होता है and then आप कारण बताना शुरू करेंगे कि rice wheat जाधा क्यों होता है तो आपने कान को ऐसे नहीं पकड़ा थोड़ा घुमागे बगड लिया तो यह वाला question हमने discuss किया हुए कि why pulses are not produced in India economy means का पहला ही वो सवाल है ठीक है क्योंकि MSP की बात हो रही है and then states भी है APMC की थुरू जाधा उसको जो करती है promote करती है rice wheat को state का role भी है state को बाकी 23 crops नजर नहीं आती ठीक है center से पैसा आता है सारा का सारा MSP में कहा लगा देती है rice wheat में ठीक है and then export पे ban लगा रहता है आता रहता है pulses का बाकी चीज़ों का rice wheat पे इतना नहीं रहता तो accordingly तो tension खतम हो जाते किसान की and then जो stockist holder हना यह बहुत सारे points है जो आप लेख सकते हैं थोड़ा सा innovative tackle कीजिए और भी points है आपके पास वो भी डालिए ठीक है rice wheat system इसलिए भारत में काम्याब होता जाता है इस पे research and development बहुत जादा है हाना इस standard से एक जो दुख है pulses वालों का कि हमारे पर आप research and development ही नहीं करते हैं नहीं तरह की varieties आती है rice wheat में आती है ठीक है even जो fertilizers आ रहे हैं अच्छे अच्छे जितने भी सब कोछ सब rice wheat system को लेकर आ रहे हैं जो भी policies बन रही है irrigation system बन रहे हैं जो भी आप agriculture में imagine कर रहे हैं चीजे ना पूरा step by step imagine करते रही है कि seed से लेकर market तक पहुँचने में किस तरह से पूरी journey चलती है तो वो पूरी journey में rice wheat, rice wheat की ही बात हो रही है, बाकि किसी भी चीज की बात हो ही नहीं रही, इसी कारण से right wheel system बहुत prevalent है and then उसके बाद देखें किस तरह से भारत का दुख बन गया है, आप बोल सकते हैं कि बहुत सारा MSP में खर्चा करना पड़ता है food stocking करने पड़ती है and जो आप बोल सकते हैं कि even की जो paddy burning से नई तरह की issue आ रहे है etc. तो यह देख रहे हैं आपकी बिल्कुल common sensically existing content को घुमाईए and अच्छा answer बनाईए कैसे करेंगे, structure बनाएंगे, अच्छी-ची जो यहां पर की कैसे जो हमारे depleting scenario चल रहा है water का उसको कैसे हम बढ़िया यूज कर पाएंगे irrigation systems की बात कीजिए तो eco survey में हमने chapter record discuss किया हुआ यहां पर ठीक है agriculture का तो बहुत ही बढ़िया है उसमें आप शुरुआत कर सकते हैं data के साथ कि भारत में data के हिसाब से देखें तो हमारे बैसे PCM के रेक्षेज एट्सेटर में भी है तो वहाँ पर अगर आप नहीं है PCM में तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो भारत का जैसे ऐसे अगर मैं for example दोस्तों बताओं अगर कि अगर लेट सेब बोलों कि भारत में 30% जो हमारी irrigation हो रही है माल लीजिए 30% कनाल से हो रही है कनाल irrigation तो कि ऐसा होगा कि 5 साल बात में एकदम सड़नली 30% से सिरफ 5% रज़ जाए ऐसा नहीं होगा न दोस्तों तो data बहुत slowly change होता है agriculture तो हमारी देश में और भी slowly चलता है तो इसलिए data अगर आपको मिल रहा है कहीं पर उसको कहीं से quote कर सकते हैं याद आ रहा है तो घबराईए मत quote कीजिए data को and then क्योंकि आपने पढ़ा था आपको लगए अरे नहीं last year का data है उससे last का है then आप बताएं कि बिसर issues तो हैं बहुत सारे and उसके लिए schemes भी चल रही है जैसे परधान मंतरी कृष्य सिंचाई योजना इसके बहुत से components हैं उन components को अगर आप explain करना शुरू करें आपका दोस्तों यह सारा का सारा part irrigation system का address हो रहा है pre में बहुत काम आता है लेकिन यह वो वाली knowledge है जो pre की knowledge को हम mold करके हम अपने means में यहाँ पर अच्छा बड़िया answer बना सकते हैं ठीक है तो इसी रही विसे geography के भी PCA में आपके covered education system तो लेकिन उसको mold करना जरूरी है चलिए अब चलते हैं दोस्तों science and tech के पार्ट के तरह यह nanotech पूछा गया था आपसे क्या होता है तो nanotech जो अगर standard हमारे means का topic है दोस्तों लिखा हुआ है हमें यह पढ़ना जरूरी है तो पढ़ेंगी and then कैसे health sector में मदद कर रहा है तो आप बताएं nanopharma के बारे में regenerative medicine, biosensors, drug delivery and then कि Indian context में nanomedicine, nanotech में हम क्या कर रहे है इसके साथ लेकिन आप challenges and dilemmas भी बताएं कि करना चाहिए कि नहीं and conclude कीजिए जो हमारे prelims के crash course हमारे PCM में यह lecture जैसे cover है अराम से data उठाएंगे तो वो hit जैसे means में बहुत काम का topic रहता है इसलिए पढ़ना जरूरी then science हमारे जिंदगी में कहते हैं बहुत deeply जो interwoven है जैसे जिंदगी के जो हमारा fabric है देखेंगे जिंदगी को उसमें science इतनी बुरी तरह ingrained हो चुकी है तो आप इसको कैसे answer करेंगे दोस्तों इसमें आपना multiple तरह से answer कीजिए जो various dimensions दिखाईए सिरब ऐसा नहीं कि दवाईया है तो आप सब तरह से दिखाईए कि डिजी locker आप तो कुछ कागस कहरी ही नहीं कर रहे हैं ठीक है education में घर बैटे पड़ रहे हैं political participation में media disaster management में early warning systems है इतना कुछ defense की अगर आप बात कर ले automatic की cameras लगे हैं CCTV cameras आपके छोटे-छोटे घरों को defend नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों इस सब चीजों के बारे में बताएं अपने answer को holistic बनाएं and then उसके बाद अभी जो science अगर agriculture में देखें कि क्या क्या बदलाव हुआ है जो science की technology की जो कारण हुआ तो बहुत सारी चीज़ हैं जिस पर हमने दोस्तों एक question मना था नीती की report थी नीती की report पर generally जो भी available है हम उस पर question मना देते हैं तो नीती की report थी वो कह रहे हैं कि हम बहुत सारे जो farm laws में दिसकस करना था ठीक है उसमें हमने technology डिसकस की हुई है जो farmers ला सकते हैं then digital ecosystem पर report थी वो हमने discuss करी then space कैसे use हो रहा है agriculture में science and tech दोस्तों बदल रहा है ना पूरे की पूरे system को तो इनको crop insurance etc जो जितनी भी हमारी insurance हो रही है भी दोस्तों insurance जो crop insurance हो रही है तो वो कैसे होती है आप drones etc की मदद से देखते है तो इस सब इत्रोड़ा चीजों के बारे में mention कीजिए अच्छा answer बन सकता है हमें 500 शब दिखने है structure बनाना इसके बहुत ज़रूरी है structure बनाए answer बनाए then हो कहने है कि COVID-19 के चलते unprecedented devastation होई दुनिया में बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया तो नहीं चलो and then however technological arrangements are being availed ठीक है कि कहरा है कि इस तरह से technology ने आकर कि हमें crisis को जीतने में मदद करी and then हो कहरा है कि कैसे technology को हमने इसमें जो अपनी पूरी pandemic को manage करने में कैसे use किया then आप बताएं इसमें कि क्या क्या devastation हुई and then technology ने कैसे उसको minimize करने की कोशिश करी कहां कहां पर बताएंगे आप information जो हमने पहले gather करी फटाफट से लगों का पता लग रहा था कि घर बैठे कि क्या करना है क्या नहीं करना and then physical interactions reduce हुई क्योंकि आपने कहा था है social distancing करनी है तो sir लेकिन मैं meeting कैसे करूँगा मैं college school कैसे attend करूँगा तो zoom meetings की जात की हमने bill payment शुरू हो गई dbt घर बैठे पहुंच रहे तो इसलिए आप इसको और भी बता सकते है कि जैसे हमने एक recently हमने पेंडेमिक के कारण जो future आने वाला था अब बहुत जल्दी जल्दी आ रहा है इस context में आपने बताना था कि क्या भारत को manufacturing करनी चाहिए कि नहीं तो लेकिन आपने यहां पर समझाना था कि सर नहीं नी तरह की चीज़ें आ रही है ठीक है जो industrial revolution 4.0 हम बात करते थे हो रही है शुरू हो चुकी है तो यह सब चीज़ें आप बताएं कि किस तरह से भारत इसमें जो भारत क्या कर रहा है दुनिया में क्या हो रहा है and accordingly क्या challenges हो सकते हमारे सामने and हमें किस पर focus नहीं करना चाहिए that's it हमारा अच्छा answer बनेगा हमें number भी मिलेंगे then यहाँ पर एक चैसे environment का question मान लिजे या science का मान लिजे कि electric energy के आपने benefit बताने थे जो कि sunlight से निकलती है in contrast to conventional जो conventional मतलब जैसे coil light से बनती है उसके बतले देखें तो sunlight वाली बिजली के क्या-क्या फायदे हो सकते हैं ठीक है मतलब कि simple है कि electricity generation from जो sun हो रहा है solar parks हो etc उसके आपने फायदे बताने ठीक है and भारत सरकार के initiatives बताने इस purpose के लिए थोड़ा straightforward question regularly news में ऐसे कोई चमतकारी बात ही नहीं दोस्तों भी तक paper में except a couple of questions जहां पर आपके कोई depth की knowledge एक होती है वरना तो आप बहुत जादा जो आप knowledge gather करते हैं उसको arrange करने ठीक है भारत के solar alliance के बारे में बताईए solar जो portals के बारे में बता सकते हैं solar parks की guidelines ठीक है जो overall जो अगर हम बताते हैं solar energy से हमें क्या क्या फाइद हो सकते हैं जो हमारे कोईली की energy से नुकसान है solar से फाइद हैं लेकिन आप हमेशा ही हमेशा ध्यान रखें कि सिरफ अगर positive पूछे गए हैं तो दो तिन negative भी बताएं चाहें पूछे नहीं गए negative भी बताएं कि land acquisition की बात हो रही है technology की बात हो रही है dependence रहती है चाइना पर और हमारी हाप भी है नहीं and accordingly जो अब बोले कि even की जो अगर हम solar की बात भी करें तो उसके भी जो prices बहुत regularly drop हो गए and accordingly जो बहुत सारे contracts थे जो companies ने किये हुए थे even की सरकारों ने उसको भी सरकार ने मुकर गई रेनेज कर दिया तो यह सब tensions हो है यह electrical energy की batteries चाहिए होती है and cloudy weather में नहीं बनता है जो simple simple चीज़ ने दिमाग में रखी है तो accordingly electrical energy की limit भी है from solar ठीक है लेकिन भारा सरकार के initiatives हमने देखे etc ठीक है दोस्तों तो यह थे हमारा पास कुछ question जो science के थे या eco के थे अब मैं मैं को आगे hand over कर रहा हूँ मैं अब environment and disaster के बारे में यहाँ पर बात करेंगे so continuing with the part of environment and disaster management so जो हमारा पहला question था paper में the first question was how does the draft environment impact assessment notification 2020 differs from the existing EIA notification of 2006 answer in 150 words because it was a 10 marker right so fairly simple question था in fact हमने जो हमारा मेंस का crash course house में जो environment का first lecture था उसी में हमने यह question discuss किया था basically what we discussed was critically analyze the significance of the new draft notification so basically अगर हम देखे तो दोनों question में बात हमने वही लिखनी है कि जो नही हमारे पास notification है वो कैसे बहतर है और उसका criticism क्या है compared to the notification of 2006 so this was a question which was very much expected in this year's means right और the idea is to write it in a correct structural form ठीक है आपको अपना structure मास्टर करना है like any other question ठीक है so I would say कि यह फेरी simple question था आपको सिरफ 10 marks का question था तो कोई फालतू की बात नहीं करनी थी जैसे कि हम structure में बात करते हैं कि हम introduction देते हैं ठीक है उसके बाद we write about the body and the conclusion this is the basic structure ठीक है इस case में जो body थी उसमें आपको यह बताना था कि कैसे जो नया notification है वो better है because obviously different की बात करनी है हमने तो कैसे हम बताएंगे कि कैसे वो better है but at the same time उसमें कुछ positives भी है sorry at the same time उसमें कुछ criticism भी है कैसे better है कि मतलब जो process है उसको छोटा कर दिया गया है online है transparent है these are the positives as far as the cons को you can always write that the post facto approval को भी इसमें include किया गया है right and and जो public consultation का time है उसकी जो duration है वो 30-20 days कर दी गई है so all of that and finally once you have addressed the body then you can write the way forward and the conclusion so simple question था इसमें कोई मुश्किल नहीं था और बहुत ही predictable lines पे ये question था like I said कि हमने जो ये question हमने डिसक्स किया था अपने क्राश में तो इसमें हमने points डिसक्स किये थे एक एक feature को अनलाईज किया था कि उसमें क्या issue है we discussed it that way now जो next question था ये जलशक्ती अभ्यान पे है जो जलशक्ती अभ्यान है ये भी news में था because it was launched in 2019 19 only तो government ने ये launch किया था कि जो water security है water conservation को इंशौर करने के लिए community participation को इंशौर करने के लिए तो इसके salient features हमने डिसक्स करने थे so again काफी simple structure है इसका आप पताएंगे introduction देंगे जलशक्ती अभ्यान के बारे में कि ये एक extension है जलजीवन mission की जिसमें pipe supply देनी है households को और जलशक्ती अभ्यान is focused more on the community participation right then you will go on to the features then you will write certain challenges and finally way forward and conclusion right so ये भी हमने अपने प्रेमिक्स में कवर किया गया था and काफी जादा देटेल में कवर किया था so that is what I want to stress upon is कि जब हम मेंस तक पहुंचते है like you are writing मेंस तो पहली चीज़ when you are writing मेंस ठीक है obviously आपने प्रेलिम्स क्लियर किया है तो आपकी knowledge base ठीक ठाक सा है लेकिन जब आप मेंस पहली बार लिखते हैं तो आपको अपने structure पे काम करना है ठीक है आपको introduction में क्या लिखना है body में क्या लिखना है so next question was regarding national linear program initiated by the government of India again आप देखरो कितना simple form of questions है ये और इतने predictable questions है ये देखो ये भी 2019 में आया था NCAP और तभी इतना जादा news में था ना कि हमें लग रहा था कि ये पेपर में आएगा येगा in fact तब हमने अपने जो हमारा mad आता है which is mains a day initiative जो free initiative है जो हम mains से पहले शुरू करते है it comes at 10 a.m. every day तो उसमें हमने NCAP को काफी detail में cover किया था in fact we made a question do you think NCAP will help Indian cities in combating air pollution right तो वही मैं आपको बता रहूँ कि इतना जादा predictable lines पे ये questions है और in fact इसका अगर हम question देखे तो formation is so easy कि आपको simple features बताने है तो ये वाले जो questions होते है न जब UPSC ने level इतना मतलब okay okay कर दिया है कि आपको direct questions पूछ रहा है तो आपका जो structure है और जो content है दोनों ही बहुत जाता है important हो जाते है जो question में पूछा गया है वही लिखे don't waste your time इधर उधर अगर आपसे key features पूछे गया है NCEAP के तो वही key features लिखे उसमें क्या challenges है और उनको कैसे overcome किया जा सकता है and finally conclusion ठीक है so that is the only thing again NCEAP अगर हम बात करें तो air pollution के उपर था के PM 2.5 और PM 10 का level हम कम करेंगे all that will be increased so all of that right so next जो हमारा question है यह थोड़ा मुझे लगा कि इसमें आपका थोड़ा structure important हो जाता है so the question is discuss the recent measures initiated in disaster management by the government of India departing from the early reactive approach जो यह question है इसमें basically अगर हम बात करें तो अभी recently जो तिने भी disasters हुए है तो उसमें आप प्रो आक्टिव अप्रोच रहती है कि जिसे cyclone funny, cyclone titli की बात करें अगर हम तो हमने पहले ही उनको detect करने कि जो हमारे पास sources हैं जो technological sources हैं उनको हमने बढ़ाया है government is working on that कि हम पहले ही proactively ही detect कर पाए क्योंकि यह होने वाला है उसके बाद हम lives का loss प्रिवेंट कर पाएं, infrastructure का loss प्रिवेंट कर पाएं तो उसके लिए government बहुत initiatives ले रहे हैं लेकिन हाँ हमने अपने questions में यह जरूर discuss किया है कि जो India है अप India is more focusing on improving the resilience जैसे कि हमारी जो proactiveness है उसको बढ़ाने के लिए मतलब हम risk assessment पे जादा focus कर रहे हैं हम अपनी vulnerabilities को determine करने में जादा focus कर रहे हैं तो basically आप एक तो introduction में यह लिख सकते हैं कैसे जो India है वो proactive की तरफ जादा बढ़ रहा है rather than being focused upon the reactive approach ठीक है इसमें you can actually write about हमारा disaster management act वो measures ठीक है क्योंकि उसमें vulnerability और risk assessment की बात की जा रहे है और recent measures में हम coalition है CDRI उसकी बात कर सकते हैं NPDRR की बात कर सकते हैं कैसे states और center की जो है so all these measures can be written in this part of the question okay तो यह हमने जो भी cover किया हुआ है in our various initiatives that I have given the screen shots then next question जो next part है वो security issues के उपर है next question है हमारा discuss different type of cyber crimes and measures required to be taken to fight any menace ठीक है यह काफी जादा easy question है ठीक है और हमने मिलता जुलता question discuss किया हुआ था अपने जो हमारा PCM Batch में जो हमने questions दिये थे security के कुछ model answers के साथ questions दिये थे जो हमारा जो हमारा next question है यह हमारे मेंस के security issues sectional test पे भी हमने काफी कुछ discuss किया हुआ है जो हमारा test house में हमने यह भी discuss किया था क्योंकि यह बहुत जारा news में आ रहा था कि COVID-19 की वज़े से क्योंकि online ही हो गया है सब कुछ तो जो cyber attacks है वो भी बढ़ जाएंगे यह हिंदू का article था तो हमने इसी के ओपर एक question बनाया था in fact आप जब conclusion लिख रहे हो या introduction लिख रहे हो तो उसमें भी आप recent जैसे events के साथ जोड सकते हो तो यह आप उसमें यह वाला example भी आप दे सकते थे right just to make your answer a little different and in sync with the contemporary times then the next is question is on the border management और इसमें हमारे पास बात की गई है कैसे हम जो लोकल्स हैं उसमें favorable perception की बात करें so simple 10 mark कर था तो आपको इसी की बात करनी थी थोड़ा बहुता border management के बारे में बताएं ठीक है मतलब as in like you can give the introduction ठीक है उसके बात थोड़े बहुता आप थ्रेट्स की बात कर सकते हैं के हमारे border areas में क्या threats है and why is the role of the locals important and then you can just write about the steps के आप कैसे आपर development करें ठीक है एक हमारी जो strategy है WAM, Winning Heart and Mind strategy ठीक है infra development तो कैसे funding अगर वहां पे जाता जाती है schools जाता बनेंगे ठीक है jobs create होंगी all of that points could be included in this part of the question and we have covered this in our border management and mentorship lectures बहुत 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 important है हर साल यह relevant है क्युकि basics सब कुछ हमने covered होई तो YouTube परी playlist है प्लीज अगर आप security पर रहा है तो इससे जरूर prepare केजे even if you are not part of our paid initiatives then the next question is regarding left-wing extremism तो इसमें determinants है तो left-wing extremism के जो determinants है standard ही है ठीक है eastern part of the India में prevalent है ठीक है उसके बाद government को क्या measures लेने चाहिए तो यह काफी जादा static में से question आया है कुछ भी इसमें current का part नहीं है and finally mentorship में again we have covered everything regarding the left-wing extremism in detail तो that would have helped you right and finally जो हमारा last question है यह है analyze internal security threats and trans border crimes along Myanmar, Bangladesh and Pakistan including LOC ठीक है आपको basically जितने भी threats है वो बताने है और उनके नाम बता दीजे ठीक है you can also write about the drugs trafficking, the human trafficking ठीक है उसके बाद जो भी यह सारे points and security forces कैसे इनको prevent करने में एक role play करती है ठीक है so that is again a very simple question तो कुछ भी tricky नहीं है बस I think इस paper का अगर analysis हमें करना हो तो आप ऐसे लिख सकते है कि if you would have written enough ठीक है और आपकी जो structure forming capabilities है वो अच्छी है तो content wouldn't have been a problem as far as this paper is concerned ठीक है and दूसरी चीजी है कि जो लोग prepare कर रहे है for writing the 2021 attempt I would only say that you should always focus on the structure formation ठीक है structure सीख लीजए अगर आपका content अभी average है don't worry just focus on the fact कि आप structure से ही बना रहे है जो paper जो question में पूचा गया है आप उसी को address कर रहे है एक एक part को address कर रहे है को छोड नहीं रहे है then you can with time build upon the content right so that shouldn't be a problem so this was regarding the analysis of GS3 I hope this has been helpful अगर आपको कोई doubts है आप comments में लिख सकते है thank you so much for